नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम sachin dev और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो है बालों के लिए। एक वीडियो मैंने पहले भी बनाई थी बालों की, जिसमें मैंने बताया था कि बालों का झड़ना टूटना कैसे कम कर सकते हैं, कैसे आप ऐसे में होने वाले सफेद बालों को जड़ से ही काला कर सकते हैं। तो दोस्तों वो वीडियो मैंने पहले बताई थी, ये वीडियो है दूसरी जिसमें मैं लाया हूँ आपके लिए एक नई तकनीक जिसके द्वारा आप अपने बालों को काला कर सकते हैं। मैं यहाँ इस्तेमाल करूंगा Henna का, यानी मेहंदी का, हरी मेहंदी का, जो कि आम घरों में इस्तेमाल होती है दोस्तों, जिसे आप हाथों पर भी इस्तेमाल करते हैं, जिसे आप सिर पर भी लगा लेते हैं। लेकिन उनका लगाने का तरीका अलग-अलग होता है। जो आप हाथों पर मेहंदी लगाते हैं उसमें कुछ और चीजें मिलाई जाती हैं, और जो आप सिर पर लगाते हैं उसमें कोई और चीजें मिलाई जाती हैं। तो अब क्या चीजें वो मिलाई जाती हैं सिर में मेहंदी लगाने के लिए, वो मैं आपको बताऊंगा। कैसे आप अपने बाल लंबे, घने, काले, मुलायम कर सकते हैं इस Henna मेहंदी के साथ, वो भी बिना केमिकल मिलाए। दोस्तों इतनी आयुर्वेदिक अच्छी चीज है ये कि आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो जो dandruff है, रूसी है, वो भी समाप्त होगी, बाल जड़ों से ही काले निकलने शुरू हो जाएंगे जब आप इसे लंबे समय तक इस्तेमाल करेंगे। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, जब तक चाहे आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जितना ज्यादा इस्तेमाल करेंगे उतना ज्यादा ही आपको फायदा मिलेगा। तो ज्यादा समय नहीं लूंगा आपका, चलता हूं सीधा वीडियो की तरफ, आइए चलते हैं। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और आप चाहते हैं कि आपके पास सबसे पहले वीडियो पहुंचे तो प्लीज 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 बगल वाले घंटे को जोर से दबा दीजिएगा।
सबसे पहले हमें लेनी है हरी मेहंदी। यह घर में इस्तेमाल होने वाली सामान्य मेहंदी है, जो कि आसानी से किसी भी पंसारी की दुकान से, जनरल स्टोर से मिल जाती है। इसकी मात्रा अपना बालों के हिसाब से ले लीजिएगा। मैंने यहाँ पर 100 ग्राम मेहंदी ली है। दूसरी चीज़ जो हमने ली है वो है चाय की पत्ती का पानी। हमने एक गिलास पानी में 5 चम्मच चाय की पत्ती डालकर उबाला है। जब तक यह आधा गिलास ना रह जाए इसे उबालते रहना है। उबालने के बाद हमने इसे छानकर अलग बर्तन में ले लिया है। तीसरी चीज़ जो हमने ली है वो है 2 नींबू मीडियम साइज के। इसके बाद हम लेंगे Amla powder, जो कि किसी भी जनरल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। इसकी मात्रा है 2 चम्मच। अगली चीज़ है कत्था। कत्थे का प्रयोग खाने वाले पान में किया जाता है। ये किसी भी पान वाले से या पंसारी से आप ले सकते हैं। इसकी मात्रा है 5 ग्राम। और आखिरी चीज़ है लौंग। हमें 5 लौंग लेनी है। दोस्तों अब प्रोसीजर समझा देता हूँ। हमें लोहे की कढ़ाई लेनी है और कोई धातु की कढ़ाई नहीं चलेगी, केवल लोहे की ही होनी चाहिए। इस कढ़ाई में सबसे पहले हम मेहंदी डाल देंगे, जितनी भी हमारे पास मेहंदी है 100 ग्राम। इसके बाद चाय की पत्ती का पानी डालना है, जो हमारे पास आधा ग्लास था, जो पकने के बाद आधा ग्लास रह गया था, उसे हम पूरा डाल देंगे इसमें।
इसके बाद डालेंगे हम नींबू का रस। जो दो नींबू हमने लिए थे उनका रस निकाल लिया था हमने, वो ये रस हम इसमें मिला देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे इसमें पीसी हुई पाँच लौंग। जो पाँच लौंग हमने ली थी वो हमने क्रश कर ली थी, उसे अब डाल देंगे इसमें। इसके बाद पिसा हुआ कत्था जो हमने क्रश कर लिया था, पीस लिया था, उसे डाल देंगे। अब इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मिश्रण को अच्छे से हम मिला लेंगे। इस मिश्रण में गुठली यानी गांठें नहीं रहनी चाहिए, ये हमें ध्यान रखना है, लम्प्स नहीं रहने इसमें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। दोस्तों, इस मिश्रण को जो हमने तैयार किया है 10 घंटे के लिए ढक कर रख देना है, इसे तुरंत इस्तेमाल नहीं करना है। 10 घंटे के लिए इसे हम रख देंगे। दोस्तों, हमारी मेहंदी तैयार है, इसे बालों पर लगाया जा सकता है। 10 घंटे पूरे हो चुके हैं। मेल हो या फीमेल हो, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको ब्रश की मदद से इसे अप्लाई करना है, अपने बालों पर लगा सकते हैं आप इसे बड़े अच्छे तरीके से ब्रश की सहायता से लगा सकते हैं। और लगाने के बाद आप कम से कम इसे तीन घंटे ऐसे ही छोड़ देंगे। जब आप इसे वॉश करेंगे तब इस बात का ध्यान रखें कि आपको गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना है। याद रहे कि आपको कोई साबुन, शैम्पू या कंडीशनर इस्तेमाल नहीं करना है धोने के लिए। प्लेन यानी सादे पानी से इसे धो देना है। धोने के बाद आप देखेंगे कि आपके बाल बहुत ही काले और रेशमी हो जाएंगे। दोस्तों, इसके लंबे इस्तेमाल से आपके बाल जड़ों से ही काले आना शुरू हो जाएंगे। आप ये देखेंगे कि dandruff है, रूसी है, उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगली वीडियो में जल्द ही मुलाकात होगी। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। धन्यवाद दोस्तों।